राष्ट्रीय जय हिंद पार्टी के कार्यकारिणी अध्यक्ष सुरेंद्र सिंह ने अपने कार्यालय में प्रेस वार्ता के दौरान कहा कि अगर नक्सलवाद को जड़ से खत्म करना है तो देनी होगी गरीबों को शिक्षा, साथ ही जितने भी विधायक एमपी हैं उन लोगों का वेतन रोका जाए। साथ ही मौके पर उन्होंने कहा कि अगर सभी चुनावों को एक साथ की जाए तो शायद देश की अर्थव्यवस्था सुधरेगी। इन सभी बातों को लेकर उन्होंने किया प्रेस कॉन्फ्रेंस। आइए दिखाते हैं उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान और क्या बातें कही।
मैं सुरेंद्र सिंह, राष्ट्रीय जय हिंद पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष झारखंड। बाबा भीमराव अंबेडकर को तो पहले हम नमन नमन कोटि कोटि प्रणाम करते हैं। वही एक ऐसे वीर पुरुष हुए बाबा भीमराव अंबेडकर, जो <clears throat> उनका संविधान बना। आज वो संविधान पर हमारा भारत देश का हर कानून चल। पूरे देश के विधायक और एमपी पर खर्चा कम से कम 3000 करोड़ प्रति माह है। तो ये लोग का खर्चा कटौती करके अगर ये सब कल कारखाना आपको आदिवासी बहुल क्षेत्रों में जैसे छत्तीसगढ़, उड़ीसा, झारखंड में कल कारखाना खुलना चाहिए, ताकि हर हाथ को काम मिले, हर आदमी का बाल बच्चा को पढ़ाई लिखाई अच्छा हो, हर आदमी को कपड़ा मिले, मकान मिले, घर मिले, तब जाकर के देश में शांति आएगा। और तत्काल प्रधानमंत्री से हम बोल रहे हैं, जे एमपी विधायक लोग का मैक्सिमम 50,000 महीना से ज़्यादा मत दीजिए। अंबेडकर जी ये नहीं लिख के गए हैं संविधान में जे आप लोग पब्लिक को ठग के वोट लेके और अपना संविधान बना के और आप लोग 4 लाख 5 लाख का महीना ले रहे हैं। इसमें प्रति माह 3000 करोड़ खर्च है। इस खर्च को हम रोकना चाहते हैं प्रधानमंत्री मोदी जी से, जे इसको रोका जाए, ये लोग को मैक्सिमम 50,000 का महीना दिया जाए। पब्लिक का वोट लेके आता है लोग, ये लोग पर 700 करोड़ रुपया खर्च है। ये भी पैसा अगर 700 करोड़ को बचाया जाए तो 700 करोड़ में समझिए कि प्रति माह का ही हम खर्चा बता रहे हैं, समझिए तो 700 करोड़ में 7 अरब होता है रुपया, 7 कल कारखाना खुलेगा। तो यहाँ कहाँ हो रहा है? एमपी विधायक लोग वोट लेके जा रहे हैं, उल्टे काम हो रहा है। जो वोट दे रहा है उसको 15,000 का महीना वोटर पेंशन मिलना चाहिए, तो ये लोग वोट लेके खुद अपने को 5 लाख रुपया वोट, अपना पेंशन, हवाई खर्चा, रहने का घर, 4 चाका, ये लोग पर 5 लाख 7 लाख रुपया एक एमपी विधायक पर खर्च है। ये लोग को कटौती किया जाए। और एक बात और बोलेंगे, एमपी विधायक मुखिया वार्ड परिषद का एक चुनाव हो 5 साल में, एक ही बार हो, अलग अलग कराने से भारत का अर्थव्यवस्था बहुत खराब होते जा रहा है। इसलिए हम चुनाव आयोग से मांग कर रहे हैं ये पहला काम अपराधीकरण को एमपी और विधायक से इसको स्वच्छ कीजिए। एमपी विधायक को हमारे मान महिम चुनाव आयोग साहेब ये लोग को जगह मन दीजिए, स्वच्छ छवि वाला को दीजिए और ये लोग का पेमेंट रोका जाए। ब्राह्मण वैश्य क्षत्रिय को, इसमें भी गरीब लोग है, गरीब परिवार को जरूर मिलना चाहिए 10% आरक्षण। बेगूसराय वाला तो नरसंहार, अब काप से कहा जाए, कहने से कितना भी कह रहे हैं तो दुख लौटेगा नहीं और बहुत निंदनीय एक घटना है। तो बिहार सरकार से हम मांग कर रहे हैं जो परिवार को कम से कम 25 लाख रुपया तत्काल दिया जाए और एक परिवार को कोई भी नौकरी 4 ग्रेड का चाहे 3rd grade का तत्काल नौकरी एक परिवार को दिया जाए और 25 लाख रुपया मुआवजा दिया जाए। ये जो वोट देता है उसको 15,000 का महीना मिलना चाहिए, वोटर पेंशन मिलना चाहिए, एकदम बिल्कुल सही है। और वोटर पेंशन जिस दिन लाल कार्ड पीला कार्ड वालों को मिलने लगेगा और लाल कार्ड पीला कार्ड वाला का बच्चा का खाना, घर, मकान, पढ़ाई, शिक्षा, स्वास्थ्य सब मिलने लगेगा, उस दिन हमारे देश से नक्सलवाद खत्म हो जाएगा। डीसी साहब और एसडीओ साहब के पास हम लोग गए आदेश लेने के लिए कि हम लोग 2 अप्रैल को आर्थिक नाकेबंदी करने जा रहे हैं, इस पर हम लोग को ऑर्डर मिले, लेकिन ऑर्डर नहीं मिला, कोरोना का बहाना करके टाल दिया गया। जबकि ये राज्य सरकार का चुनाव हो रहा है, रैली हो रहा है, उसके लिए कोरोना नहीं है। बंगाल में वही देखिए, भाजपा टीएमसी के लिए वहाँ कोई पार्टी के लिए कोरोना नहीं है, लेकिन यहाँ हम गरीब का आवाज़ बुलंद करने के लिए झारखंड को विशेष राज्य का दर्जा मांग कर रहे थे, तो हमको 2 अप्रैल को आदेश नहीं मिला, इसलिए हम बिना आदेश का आर्थिक नाकेबंदी को हम वापस ले लिए।
अपडेट खबरों को देखने के लिए देखते रहें khabar365 news. साथ ही लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें।